कि अदा को चालो चीज दिखे कि उसे निराज में करूंगा जांच से माज डालूंगे तो में चांग आथी ओए उवी इसी लड़के क्या हूं और क्या क्या मैं ऐसी वैसी लड़की हूं वैसी तो नहीं हो लेकिन नकल तुम वैसी की कर रही थी खाली दमाग शैतान का घर तो इस खाली दमाग को भरने के लिए घर में एक नन्ना सा शैतान लाना पड़ेगा जल्दी से लादो ना पूरा दौस मैंने लगते है में साथ कि अ कि अ कि तुम्हें खुद आपने आप पर विश्वास ले तुम्हें खुद आपने आप पर विश्वास ले अगर मेरा विश्वास टूटा है इसके जिम्मेदार तुम हो आहां सब कुछ मेरी वज़े से तुह है मेरी वज़े से तुम्हारा विश्वास टूटा मेरी वज़े से तुम मुझसे तंग आ चुकी हो मेरी वज़ा से तुम फ्लर्ट बने लेकिन मेरी वज़ा से जो मुझे तुमसे मिलना चाहिए वो क्यों नहीं मिलता क्योंकि तुम हमेशा मुझे निचा दिखाने की कोशिब करते हैं कभी मुझ खोल कर कहा तुमने क्या चाहिए तुम्हें क्या है जो तुम्हें नहीं मिलता तुम चाहते हो तुम्हारे मन की बात बोले बगर में समझ जाओ लेकिन तुम्हारा मन वो कहा होता है आमर तुम हमेशा मेरी गलतिया निकलते हो पिछ बाद के लिए भी तुमने मेरी तारीफ की है वजहां तक मेरा सवाल है नामर तुम सब्स बरफ का टुकड़ा हो मैं एक परफ का टुकड़ा हो आज एक परफ का टुकड़ा हो लेकिन याद करो जब मैं भी खोलते पांधी की तरह गरम था यही तो है या तो तुम बरफ हो या खालता पानी God what an extremist you are कुछ तो तुम मेरी वज़ा से हो हूँ लेकिन होना नहीं चाहता हूँ छीखे छीखे बस मैं हार गई तुम जीद गए अग प्लीज चुप करो फ़री से शांती तो मिले शांती शांती अगर चुप करने से या हारने से या जीतने से मिलती तो ये दुनिया कप की सुखी हो जाती तुम्हें शांती चाहिए सच मुझ की शांती चाहिए तो पहले आपने आपको अंदर से शांत करो फिर मिलेगी not before that हो आती है समझदारी के साथ प्यार के साथ और ये तुम्हारा बरफ का टुकड़ा अपनी प्यास से पिगल जाता अमर अमर